Hello student, welcome to my channel. So student, आज की वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं patriotism beyond politics and religion written by doctor A P J Abdul Kalam. और ये आपके B A first semester English literature का यूनिट सेवन का टॉपिक है। और स्टूडेंट, आपके जो B.A. ft semester का इंग्लिश लिटरेचर का जितना भी यूनिट्स है मैंने सब कंप्लीट करा लिया है, सारी वीडियोस मैंने पढ़ा ली है और आपको नोट्स भी प्रोवाइड कर दिया है। अगर आपने नहीं देखी है तो आप मेरे चैनल की प्लेलिस्ट को चेक कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। Dr a.p.j. abdul kalam एक साइंटिस्ट होने के साथ-साथ एक राइटर भी थे। इन्होंने एक बुक लिखी थी जिसका नाम था इग्नाइटेड माइंड्स। उसमें एक चैप्टर है जिसका नाम है patriotism beyond politics and religion. तो आज की इस वीडियो में हम यही पढ़ने वाले हैं। इसमें Dr a.p.j. abdul kalam कहते हैं कि मैं सभी भारतीयों को उनकी सक्सेस के लिए बुलाता हूँ। वह क्या शक्ति है जो किसी भी देश की सफलता और विनाश की वजह बनती है, और वह क्या रीज़न है जिसकी वजह से कोई भी देश पावरफुल बनता है। तो उसका यह जवाब है कि किसी भी देश की सफलता के लिए तीन चीज़ें बहुत इम्पोर्टेंट होती हैं। तो सबसे पहली चीज़ यह है कि देश के नागरिक को अपने ऊपर गर्व होना चाहिए, और दूसरी चीज़ यह है कि सभी के अंदर यूनिटी यानी एकता की भावना होनी चाहिए, और तीसरी चीज़ यह है कि सभी मिलकर अपने देश की तरक्की के लिए काम करें। देश के सभी नागरिकों के लिए ज़रूरी है कि सभी अपने देश के महान इतिहास को जानें और अपने देश के महान लोगों पर गर्व और विश्वास करें। और जो महान युद्ध हमारे देश के लिए हमारे महान पूर्वजों ने लड़े हैं, और हमें उन लोगों से एक सीख लेनी चाहिए। आखिर ब्रिटिश लोग इतने सक्सेस कैसे हो गए? क्योंकि उनके पास लॉर्ड नेल्सन जैसे महान नायक थे। इतिहास में जिन नायकों ने उन्हें प्रेरित किया अपने देश के लिए कुछ अच्छा करने के लिए। एक छोटा सा देश जापान एक अच्छा एग्जाम्पल है कि वहाँ के लोग अपने राष्ट्र पर और ख़ुद को जापानी होने पर सम्मानित और गर्व महसूस करते हैं। जापान का अपना एक अलग कल्चर है। जापान ने बहुत से उतार चढ़ाव देखे हैं, मगर आज वह एक विकसित देश की कैटेगरी में आता है।
जिस भी देश ने तरक्की की है, उन सब की सबसे बड़ी वजह यही है कि उन्होंने तरक्की, उन्नति और देशभक्ति को अपना मिशन समझा है। जापान और जर्मनी दो ऐसे ही देश हैं। जर्मन दो बार तबाह हो चुका है, लेकिन फिर भी जर्मन लोगों ने कभी हार नहीं मानी और फिर से जर्मन लोगों ने अपने देश को खड़ा किया और फिर बहुत आगे बढ़ गया। जब जापान और जर्मनी जैसे छोटे देश तरक्की कर सकते हैं तो भारत क्यों नहीं कर सकता। इसके लिए बस यही कहा जा सकता है कि हमारे देश की हिस्टोरिकल जो पावर है वह हमारे देश के लोगों को इतना इंस्पायर नहीं कर पाई जिससे लोग अपने देश की सच्ची मिट्टी से जुड़ सकें। ऐसा नहीं है कि लोगों को जागरूक करने में पिछले पचास सालों में कोई कमी रह गई हो। आगे A.P.J. abdul kalam साहब कहते हैं कि उनको बचपन से ही अलग अलग धर्मों को जानने का सौभाग्य प्राप्त हुआ, लेकिन सभी के बारे में उन्होंने एक चीज़ कॉमन पाई कि सभी धर्मों की जो मुख्य शिक्षा है, जो उनका मेन एम है, वो एक ही है। और भारत के धर्म निरपेक्षता की जो भावना यहाँ के धर्मों से ली गई है। यह हमें जानना होगा, अगर हमारा देश कमज़ोर है तो बस इसलिए है क्योंकि हमारे अंदर सेंस ऑफ मिशन कमज़ोर पड़ गया है। मतलब हम सभी देशवासियों के लक्ष्य अलग अलग हो गए हैं। अगर हम अपने आप को बटे हुए देखेंगे, जिनके पास कोई ऐतिहासिक गर्व की भावना नहीं है और कोई भविष्य की उम्मीद नहीं है, तो हमें दुख और निराशा के सिवा कुछ नहीं मिल सकता। भारत में जो हमारा मूल कल्चर है वह समय से भरे है। मतलब वह भारत में इस्लाम के आने से पहले का है और भारत में क्रिश्चियन के आने से पहले का है। शुरुआती दौर के ईसाई भारत में थे, जैसे कि सीरियन ईसाई जो केरला के थे, वो अपनी सभ्यता को वैसे ही बनाए रखा जैसे वह पहले से रहते आए थे। ईसाई धर्म परिवर्तन के बाद भी क्या वह लोग कम ईसाई थे? क्या सिर्फ इसलिए कि उनकी औरतें मंगलसूत्र पहनती थीं और उनके पुरुष धोती पहनते थे, जिस तरह से केरला में पहनी जाती थी। ईसाई होना उन्हें अलग नहीं बनाता है या रहमान मुस्लिम हो सकते हैं, लेकिन उनकी आवाज़ सभी भारतीयों के दिलों में बसती है। सबसे बड़ा खतरा हमारी एकता और लक्ष्य को उन लोगों और ऐसे विचारों से है जो लोगों को बांटने का काम करते हैं। भारतीय संविधान पूरे भारतीयों को बराबरी का अधिकार देता है।
हमें धार्मिक भावनाओं को त्याग कर छोड़कर ऐसी सभ्यता का विकास करना चाहिए जो हमें अपने देश की सेवा करने के लिए प्रेरित करे। अब समय आ गया है कि हम सभी एकजुट होकर एक राष्ट्र का निर्माण करें। यह तब होगा जब हम भारत के महान इतिहास को स्वीकार करेंगे। तभी हम भविष्य में शांति और सफलता की उम्मीद कर सकते हैं। विकास और तरक्की का मतलब यह नहीं है कि हमारे शहर विकसित हो जाएँ या यहाँ के सभी सुख सुविधाएँ हो जाएँ। इसका मतलब है कि दूर दूर तक गांव गांव में स्वास्थ्य और सेवाएँ पहुँचें, शिक्षा पहुँचे और सब सुविधाएँ उन सबको बराबर मिलें जो इस देश के निवासी हैं। ऐसे नए भारत में हर चीज़ें एक साथ विकास करें, जैसे बायोटेक्नोलॉजी, बायो साइंस और एग्रीकल्चर साइंस और इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट। राजनेता शिक्षित हों और देश के हित के लिए काम करें। इस तरह शहरों के साथ गाँव का भी विकास होगा और लोग शहरों से गाँव की तरफ लौटेंगे। सबसे ज़्यादा ज़रूरी काम हमारे राजनेता के लिए यह है कि वह देश को बनाने के लिए अपनी शक्ति लगाएँ। न कि राजनीति पार्टी को बढ़ाना ही उनका एकमात्र लक्ष्य हो और विकास को अपना एकमात्र मिशन समझकर पूरा करें। भारत में एक अरब से ज़्यादा लोग रहते हैं, जिनके अनगिनत धर्म हैं और यही धर्म हमारी शक्ति है। लोगों को एक साथ आना होगा देश की उन्नति के लिए। इस तरह से हमारा देश विकास कर सकता है। तो Dr a.p.j. abdul kalam का ये essay patriotism beyond politics and religion यहीं पर ख़त्म होता है।